हेलो दोस्तों, study adda के यूट्यूब चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। अभी तक हम करीब इकोनॉमिक्स के चार या पांच पार्ट कवर कर चुके हैं। इस पार्ट में हम रेवेन्यू रिसिप्ट और expenditure के बारे में और डिटेल में जानेंगे कि उसके अंदर क्या-क्या आता है, और सेकंड चीज जानेंगे कि एक रुपए में कितना खर्च होता है और कितना रिसिप्ट होता है। रिसिप्ट मीन्स कितना income होता है और कितना खर्च होता है, उसके बारे में भी हम जानेंगे। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक, कमेंट और शेयर जरूर कीजिएगा। अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले। सब्सक्राइब बटन के जस्ट बगल में आपको एक बेल मिलेगी और प्लेलिस्ट में जाके सारे वीडियो एक बार चेक कर ले, उसमें से बहुत सारे आपके काम के हो सकते हैं ssc mts और ssc cgl के। तो चलिए शुरू करते हैं। I hope इस वीडियो के बाद, मीन्स आज ये वीडियो अपलोड हो जाएगा शाम तक, आ, कल से आपको रेगुलर वीडियो मिलने लगेगी। मैं कुछ दिन के लिए बाहर गया था तो उसके लिए सॉरी। Let's start. देखिए, हमने पढ़ा था रेवेन्यू रिसिप्ट के बारे में, हमने जान लिया था कि revenue receipt one way transfer होता है और उसके बारे में पूरी डिटेल करीब करीब जान ली थी, लेकिन अब इसके अंदर क्या होता है वो नहीं जाना था। देखिए, रेवेन्यू पैसा कहाँ से जनरेट होता है। सबसे पहले आप किसी से पूछेंगे कि सरकार के पास पैसा कहाँ आता है, कहाँ से आता है, तो ज्यादा एजुकेटेड हो या ना हो, वो तुरंत बोलेगा टैक्स से। किससे? टैक्स से। अब टैक्स में किस तरह से आता है? दो तरह से आता है, एक डायरेक्ट टैक्स, दूसरा इनडायरेक्ट टैक्स। तो डायरेक्ट टैक्स में भी दो तरह की चीजें होती हैं, एक पर्सनल income टैक्स जो आम आदमी टैक्स देता है, और सेकंड क्या है, कॉर्पोरेशन टैक्स जो एक कंपनी टैक्स देती है। ठीक है, अब ये तो हो गया डायरेक्ट टैक्स के दो पार्ट, पर्सनल income टैक्स और कॉर्पोरेशन टैक्स। लेकिन इनडायरेक्ट टैक्स में कौन-कौन से आ जाते हैं? देखिए, आप एक्साइज ड्यूटी देते हैं, जो भी लोग देते हैं एक्साइज ड्यूटी इनडायरेक्ट टैक्स के अंदर आता है। कस्टम ड्यूटी, सेल्स टैक्स, जो भी आप कुछ खरीदते हैं तो उस पर कुछ ना कुछ टैक्स लगता है, तो वो जो है इनडायरेक्ट टैक्स के अंदर आता है। एंड थर्ड जो है कस्टम ड्यूटी, कस्टम ड्यूटी भी इनडायरेक्ट टैक्स के अंदर आता है। सेल्स टैक्स की जगह एक नया शब्द इंट्रोड्यूस हुआ है जीएसटी, जो प्रोडक्ट जब तैयार होगा तभी उस पर पूरा लग जाएगा। तो ये हो गया टैक्स। यहां से पैसा आता है किसके पास? सरकार के पास। अब इसके अलावा नॉन टैक्स, नॉन टैक्स में क्या आता है? Interest on loan, loan interest. जो सरकार लोन देती है किसानों को या किसी और को, उस पे जो इंटरेस्ट जनरेट होता है उस पे जो इंटरेस्ट जनरेट होता है, जो वो सरकार को जो मिलता है, वो भी सरकार का एक रिवेन्यू का पार्ट है। सेकंड है प्रॉफिट ऑन पीएसयू, जो सरकार का शेयर होता है पीएसयू में, पब्लिक सेक्टर कंपनी के अंदर, जैसे एनटीपीसी भेल के अंदर, तो उसका जो प्रॉफिट होता है, आपका बीएसएनएल हो गया, उस इन सब का जो भी प्रॉफिट होता है वो सरकार के रिवेन्यू के अंदर ऐड हो जाता है। तो ये कुछ थे कि रिवेन्यू कहाँ से जनरेट होता है, ठीक है। अब चलते हैं, देखते हैं, ये रिवेन्यू रिसिप्ट था, मतलब ये पैसा सरकार को पास आता है। अब सरकार तो कैपिटल रिसिप्ट भी तो लेती है income के लिए, लोन भी तो लेती है, वो कैसे लेती है वो देखते हैं। कैपिटल रिसिप्ट, कैपिटल रिसिप्ट के बारे में हम पढ़ चुके हैं कि ये टू वे ट्रांसफर है, ठीक है। ये तो सबको क्लियर है कि ये टू वे ट्रांसफर है। तो ये कहाँ से आता है, देखिए कैपिटल रिसिप्ट सरकार जो है लोन या मार्केट बारो के थ्रू लेती है, मार्केट से उधार लेती है या लोन लेती है, बात एक ही है। तो सबसे पहले सरकार जो है डोमेस्टिक, अपने देश के अंदर के ही मार्केट से उधार लेगी, डोमेस्टिक लेगी। अगर उसको यहाँ से पैसा नहीं मिलता है तो उसके बाद ये जाएगी फॉरेन। फॉरेन मीन्स आईएमएफ हो गया आपके पास, वर्ल्ड बैंक हो गया, इन सबसे उधार मांगेगी, ठीक है। और एकदम लास्ट में जो है, देखिए डोमेस्टिक में जो भी सरकार पब्लिक बॉन्ड जारी करती है कि आप ये बॉन्ड लीजिए और हमें इतना पैसा दीजिए, ये लोन लेने का तरीका होता है, ठीक है। और फॉरेन भी हो गया। और लास्ट में सरकार RBI, reserve bank of India के पास जाती है। शुरू में सरकार रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के पास नहीं जाती है, क्योंकि reserve bank of India basically बैंकों की नीड को पूरा करता रहता है। तो अगर सरकार भी उसमें से तुरंत पैसा लेने, लेने लगेगी तो अर्थव्यवस्था गड़बड़ हो जाएगी। इसलिए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से सरकार एकदम लास्ट में क्या लोन लेती है। ये रेवेन्यू रिसिप्ट था जो डायरेक्ट पैसा देता था सरकार को, ये कैपिटल रिसिप्ट है जिसमें क्या होती है, लाइबिलिटी और बढ़ती है और एसेट कम हो जाता है। तो क्या ये लोन ले रही, उधार ले रही, तो इस पे बोझ आ रहा है, तो क्या होगा, जो आपका लाइबिलिटी है वो क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। एक मिनट, ये देखिए जो आपका लाइबिलिटी है वो क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी, आपके ऊपर बोझ ज्यादा आ जाएगा। दूसरा तरीका क्या है, डिसइन्वेस्टमेंट। अब पीएसयू के अंदर जो भी शेयर है सरकार का, सरकार का पीएसयू के अंदर जो भी शेयर है पब्लिक सेक्टर कंपनी के अंदर, जैसे मैंने पिछले पार्ट में बताया था कि अगर 60% है तो 9% बेच सकती है, तो ये डिसइन्वेस्टमेंट करती है और उससे भी पैसा लेती है। और एकदम लास्ट पार्ट है recovery of loans. Recovery of loans means जो भी सरकार लोन दी रहती है उसका रिकवरी करती है, तो इससे भी सरकार के पास क्या है, कैपिटल रिसिप्ट आती है। इन दोनों में दिक्कत क्या होती है, इन दोनों में दिक्कत ये होती है, देखिए रिकवरी ऑफ लोन भी, लोन जो है आपका एक असेट है जो सरकार देती है, और पीएसयू में शेयर भी एक असेट है, तो ये क्या हो जाती है, ये घट जाती है। तो इसके बारे में डिटेल में पार्ट, इसके जस्ट पहले वाले पार्ट में हम डिस्कस कर चुके हैं। अब देखते हैं expenditure के लिए।
expenditure के लिए पहला रिवेन्यू expenditure, जिससे सरकार को कोई प्रॉफिट नहीं होता है, उसमें क्या है, एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंसेस। देखिए एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंसेस मीन्स जो भी सरकार के कर्मचारी है उनको जो सैलरी देती है सरकार, वो expenditure करती है। सेकंड क्या है, डिफेंस। डिफेंस सेक्टर में अगर सरकार कुछ भी खरीदती है तो भी एक expenditure है, लेकिन उससे सरकार को इन फ्यूचर कोई फायदा नहीं। हाँ, सिक्योरिटी का बहुत बड़ा फायदा है, लेकिन मनी से रिलेटेड फायदा नहीं है। सब्सिडी, जो भी सरकार सब्सिडी, इन सब चीजों के बारे में हमने इसके पहले वाले पार्ट में अच्छे से डिस्कस किया है। सब्सिडी, जो भी सरकार सब्सिडी देती है उसमें भी सरकार को कोई फायदा नहीं, केवल सरकार का पैसा जाता है। इंटरेस्ट पेमेंट, देखिए इंटरेस्ट पेमेंट क्या है, जब भी कोई सरकार के पास पैसा जमा करता है, सरकार को पैसा देता है, तो सरकार उस पर कुछ इंटरेस्ट देती है, कुछ पैसा उनको देती है। या जब कोई सरकार किसी और से लोन लेती है तो उस लोन का कुछ इंटरेस्ट चुकाती है, तो ये इंटरेस्ट पेमेंट का भी कोई फायदा नहीं होता सरकार को, केवल पैसा सरकार के पास से जाता है। ठीक है, ये कुछ थे। कुछ अदर में, जैसे आपने कभी सुना होगा, जैसे अभी नेपाल में भूकंप आया था तो इंडिया सरकार ने कुछ नेपाल को पैसा दिया था, वो पैसा लोन नहीं दिया था सरकार ने, वो फ्रेंडली बिहेवियर की वजह से पैसा दिया था, वो रिवेन्यू expenditure में आएगा क्योंकि उसका कोई सरकार को इन फ्यूचर फायदा नहीं है मनी से रिलेटेड। अब कैपिटल expenditure में देखते हैं क्या होता है। पहला लाइबिलिटी या ऑब्लिगेशन, तो सरकार कुछ ऐसा करे जिससे उसकी लाइबिलिटी या ऑब्लिगेशन क्या हो जाए, घट जाए। तो कैसे घटेगी? जो भी सरकार जो लोन लिया है उसको भर दे। लोन को अगर वो सरकार जो है, लोन को जो सरकार जो है अगर फिलअप कर देती है तो क्या होगा, इंटरेस्ट नहीं देना पड़ेगा। इंटरेस्ट नहीं देना पड़ेगा तो ये तो फायदा हुआ सरकार का ना, और लोन भी खत्म हो गया तो लाइबिलिटी भी कम हो गई। सेकंड क्या है, इन्वेस्टमेंट। अगर सरकार किसी भी पीएसयू कंपनी या कोई भी कंपनी में शेयर खरीदती है या कहीं जमीन खरीदती है तो वो सरकार इन्वेस्टमेंट कर रही है, उसका फायदा सरकार को मिलेगा। तो उससे क्या होगा, सरकार के जो एसेट है वो बढ़ जाएँगे। या सरकार किसी को लोन दे रही है तो उसका इंटरेस्ट जो है सरकार को मिलेगा, income में होगा, तो क्या होगा, सरकार का एसेट बढ़ जाएगा। ठीक है, एंड ये थर्ड पॉइंट है डीबेट रीपेमेंट। डीबेट रीपेमेंट क्या है, सेम ये मैंने अभी लोन के बारे में बताया था, यही डीबेट रीपेमेंट है कि सरकार कहीं से लोन ली है, आईएमएफ से लोन ली है, उसका ब्याज हर साल दे रही है, हर महीने दे रही है। अब उस लोन को अगर सरकार चुकता कर दे तो ब्याज देना बंद हो जाएगा, सरकार को फायदा होगा, तो ये भी कैपिटल expenditure के अंदर आएगा।
अब देखते हैं सरकार को जो एक रुपए का income अगर मान लीजिए होता है, पूरा एक रुपए का income होता है, तो वो income सरकार के पास कहाँ से आता है उसके बारे में जानते हैं। देखिए, एक रुपए की income में सरकार को जो सर्विस टैक्स, जो भी हम लोग सर्विस टैक्स देते हैं, जैसे हम लोग रेस्टोरेंट में जाते हैं खाना खाते हैं तो वो लोग हमारे सीट पे पहुंचा जाते हैं तो उसके लिए हम कुछ सर्विस टैक्स देते हैं, या कहीं भी हम कुछ भी करते हैं तो उसके लिए कुछ सर्विस टैक्स देते हैं। उससे एक रुपए में सरकार को दस पैसे मिलता है। सर्विस टैक्स के थ्रू सरकार को दस पैसे मिलता है। नॉन टैक्स रिवेन्यू, बिना टैक्स के जो सरकार को फायदा होता है वो भी एक रुपए में दस पैसे का फायदा होता है। बोरोइंग, सरकार उन्नीस पैसे एक रुपए में उधार लेती है। मतलब आप समझ सकते हैं, आईएमएफ से, वर्ल्ड बैंक से या लोकल किसी इंस्टीट्यूशन से जो सरकार उधार लेती है वो उन्नीस पैसे उधार लेती है एक वित्त वर्ष के अंदर एक रुपए में। कॉर्पोरेशन टैक्स, जो कंपनियां टैक्स पेमेंट करती हैं, जो कॉर्पोरेट वर्ल्ड टैक्स पेमेंट करता है वो भी उन्नीस पैसे पेमेंट करता है। तो उन्नीस पैसे सरकार उधार भी लेती है और कॉर्पोरेशन टैक्स भी सरकार के पास उन्नीस पैसे एक रुपए में आता है। income टैक्स में सरकार को सोलह पैसे मिलते हैं एक रुपए में, कस्टम से नौ पैसे और एक्साइज ड्यूटी से चौदह पैसे जो है सरकार लाती है। तो अगर आप देखें तो डायरेक्ट टैक्स से सरकार को मिलता है नौ छह पंद्रह, पैंतीस पैसे डायरेक्ट टैक्स से मिलता है और तेईस पैसे इनडायरेक्ट, सॉरी तैंतीस पैसे, तैंतीस पैसे इनडायरेक्ट टैक्स से मिलता है। Union excise, custom, service, non tax revenue से दस पैसे आता है और बोरोइंग से उन्नीस पैसे आता है। ये बदलता रहता है हर साल के वित्तीय वर्ष के हिसाब से। जैसा भी वित्त मंत्री, जो भी फाइनेंस मिनिस्टर हैं, वो अपने भाषण में, स्पीच में बताते हैं कि सरकार का एक रुपए के income में कहां से पैसे आ रहे हैं। अब सरकार खर्च कहां पे करती है ये देखते हैं। देखिए, सरकार जो है जो टैक्स लेती है उसमें से चौबीस पैसे जो है स्टेट का शेयर होता है, वो सरकार स्टेट को वापस कर देती है। कितना? हर स्टेट को एक रुपए में चौबीस पैसे वापस करती है, सब स्टेट का मिला के। मीन्स अगर सरकार एक रुपए खर्च करती है पूरे साल में तो चौबीस पैसे में हर स्टेट को थोड़ा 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 करके देती है। ठीक है। सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम, देखिए जैसे कुछ स्कीम आती है जिसमें कुछ हिस्सा स्टेट देता है और कुछ सेंट्रल, तो उसको सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम कहते हैं। उसमें एक रुपए में सरकार जो है दस पैसे खर्च करता है सभी स्कीमों को मिलाकर। Central selected sector scheme means जो केवल स्कीम सेंट्रल चलाता है, जो केवल स्कीम सेंट्रल चलाता है सभी पूरे देश में, उसमें सेंट्रल जो है ग्यारह पैसे खर्च करता है।
इंटरेस्ट पेमेंट, ये देखिए, ये बहुत ही खराब चीज है। सरकार ने जो लोन लिया है पैसे के लिए, जो लोन लिया है उसका इंटरेस्ट जो है वो 18 पैसे पेमेंट करता है एक रुपए में, कितना ज्यादा। डिफेंस पे सरकार 9 पैसे खर्च करती है और जब सब्सिडी देती है उसमें एक रुपए में 10 पैसे, ठीक है। अब ये देखते हैं फाइनेंस कमीशन एंड अदर। देखिए finance, finance commission sector and other transfer में सरकार 5 पैसे खर्च करती है और अदर सेक्टर में, और अदर सेक्टर में हर जगह मिला के 19 पैसे सरकार खर्च करती है। तो सबसे ज्यादा जो है सरकार कहाँ स्टेट शेयर में खर्च करती है, उसके बाद अदर सेक्टर में खर्च करती है और उसके बाद इंटरेस्ट पेमेंट करती है जो लोन लिया हो एक रुपए में 18 पैसे। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आ सकता है। आई होप आपको ये लेक्चर पसंद आया हो। अब इसके बाद हम पढ़ेंगे डेफिसिट मीन्स घाटा, budget घाटा क्या होता है। ये भी लेक्चर आपको कल सुबह तक मिल जाएगा। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, कमेंट और शेयर जरूर कीजिएगा। Thank you friend.